ब्रिक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है क्या रसोई में मिलने वाली चीजों से हाट के ब्लॉकेज खुल सकते हैं? आपका जवाब ना हो सकता है लेकिन सागर के एक वेत का दावा है कि कुछ घरेलू चीजों से ही गंभीर से गंभीर ब्लॉकेज को ठीक किया जा रहा है कई लोगों को इसका लाब भी मिल चुका है और अब दिल्ली एम्स ने भी इस दावे की सच्चाई परकने के लिए पूरी रिपोर्ट मांगी है दो बंगला पान डंठल सहेद दो लहसुन की कली पांच ग्राम अदरक और थोड़ी सी शहद हर घर में यह आसानी सिमझ जाते हैं सागर के वैज बियन जूशी का दावा है कि इनने बनाई जो दावा है वो दिल के बड़े से बड़े ब्लॉकेज को महज 5 से 10 दिन में ठीक कर देगी बियन सोनी का कहना है कि सबसे पहले उन्होंने खुद पर इसका प्रयोग किया और जब वो पूरी तरह ठीक हो गए तो दूसरे मरीजों को दवा देना शिरू कर दी मरीजों में डॉक्टर भी शामिल वैध बियन सोनी के मताविक इस दवा को बनाना भी बेहद आसान है दो बंगला पान डंठल सहर दो लहसुन की कली पांच ग्राम अदरक को पत्थर पर पीस ले पीसने के बाद रस को काच या चिनी के बरतन में निकाले निकालने के बाद रस में दो चम्मच शहद मिला है और इस रस को 45 मिनिट में धीरे धीरे उंगली से चाट ले इस दवा को एक बार में नहीं पीना है और इसे खाने के एक घंटे तक कुछ भी खाना पीना रही है जिन मरीजों ने वैद बियें सोनी का नुस्खा अपनाया है वो इसे हार्ट के ब्लॉकिज का रामबार उपाय बताते हैं डाक्टर ने कहा था कि आप कुछ एंसी थेरेपी दीजिए ये दवाई सुरू कीजिए आप एंजोग्राफी और करा लीजिए तो उसके बाद मैं जैसे ही मुझे सोनी जी की दवाई का मालूम पड़ा तो मैं इनके पास किया था इन्हों ने इस दवाई के लिए सजेश्ट किया आज मुझे ये दवाई देते हुगे साथ दिन हो गए हैं तो साथ दिन में डेवाई बे सांस भरना कम हो गई है और अब मैं बहुत ही पैदल चलने लगा हूँ अब परिशानी मेरी 80% कम हो गई है मुझे लगता है कि वो बलाकेज भी बहुत कम हो गए होंगे तो पैरलिस अटेक आया था ठीक है तो मैं डाक्टर दीपान सुद्वेको मने दिखाया तो उन्होंने मेरी दवाईया चाली होगी और मैं गुलावास रमाता जता रहता हूँ करीच सौ मरीज इस देशी दवा से आराम पा चुके है अब दिल्ली एम्स ने भी वैथ बियेंज सोनी से पूरी रिपोर्ट मागी ताकि इस दावे की सच्चाई पता की जा सके अगर जांच में दावा सही सावित हुआ तो इन उसका किसी वर्दान से कम नहीं होगा बंकत सोनी बंसल निउस सागर